Welcome to the most underrated tech channel of India.
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
खैर, कल वाली वीडियो के अंदर मैंने 2000 कमेंट मांगे थे और अभी तक 24 आवर्स नहीं हुए जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और 1000 कमेंट ऑलरेडी हो चुके हैं। तो आई होप कि 2000 कमेंट भी उस पर कंप्लीट हो जाएंगे। और आज से मैं क्या करने वाला हूँ, 500 लोगों को तो अपना दिल दूंगा ही जो सबसे पहले कमेंट करेंगे। साथ ही यहाँ पर मैं पांच कमेंट को हाईलाइट करूंगा जो कि मुझे अच्छे लगेंगे लास्ट वीडियो के अंदर, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अच्छे अच्छे कमेंट करो कमेंट सेक्शन के अंदर और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। टेन थाउजेंड लाइक्स का एम किया है और साथ ही भाई चैनल पर पहली बार आए तो चैनल सब्सक्राइब किए बगैर मत जाना, वरना पाप लगेगा।
अबे साले।
तो नथिंग फोन का फाइनली official लुक आ चुका है और ये फोन अभी तक लॉन्च नहीं हुआ, बट इसकी हाइप काफी ज्यादा तगड़ी बन चुकी है। तो जैसे वन प्लस की पहले हाइप बनती थी, अब तो वन प्लस के दिन गए, तो वहीं पर अब nothing की हाइप बनने लगी है और कुछ ज्यादा तगड़ी हाइप बन रही है। खैर यहाँ पर सिर्फ रेंडर्स ही नहीं आए, लाइव वीडियो भी आ चुकी है। दो पब्लिकेशन की तरफ से इसकी लाइव वीडियो आई है, उन्होंने जाकर प्रॉपर फोन देखा है एंड यहाँ पर काफी सारी चीजें ब्रेक डाउन करने वाले हैं हम आज इस फोन के बारे में। जैसे कि यहाँ पर अगर आप बैक लुक देखो तो ये काफी हद तक मिलता जुलता है आईफोन ट्वेल्व की बैक से। और पहले हमने देखा वन प्लस के कुछ फोन आईफोन से मिलते जुलते होते थे, नोट सारे, यहाँ पर कुछ ही फोन होते थे। खैर इंस्पायर होना गलत नहीं है, यहाँ पर फोन बिल्कुल सेम तो नहीं है बट अलग देखने के लिए मिलता है। अगर बैक पैनल हटा दो ना आईफोन ट्वेल्व का तो काफी ज्यादा क्लोज लगते हैं दोनों फोन। और यहाँ पर मेरे को काफी ज्यादा पर्सनली अच्छा लगा नथिंग फोन का लुक। बैक आपको ट्रांसपेरेंट मिलती है व्हाइट कलर की, और कैमरास देखोगे ना तो बिल्कुल आईफोन ट्वेल्व वाले हैं। साथ ही यहाँ पर साइड साइड में उसके लाइट है जो ग्लो करेगी। अब ये पता नहीं है कि यहाँ पर नोटिफिकेशन के टाइम पर ही लाइट ग्लो करेगी या चार्जिंग के टाइम पर ही लाइट ग्लो करेगी, या आप इसे मैनुअली भी ग्लो करा सकते हैं। बाकी यहाँ पर सिर्फ एक लाइट नहीं है, आपको बहुत सारी लाइट मिल जाती है। इवन फोन की बैक में आपको चार्जिंग कोइल जो मिलती है ना, उसके साइड साइड में भी लाइट है, तो आपको यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग भी मिलती है फोन के। और इसमें पूरी दिवाली वाली फील आने वाली है फोन के। <laughs> तो एक चीज तो क्लियर हो जाती है इमेजेस से और वीडियो से कि यहाँ पर फोन में दो ही कैमरा है, एक 50 मेगापिक्सल का मेन एंड 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड।
कुछ भी।
बाकी जो डेप्थ कैमरा सेंसर की अफवाह आ रही थी वो तो देखने के लिए नहीं मिल रहा। और फ्रंट में आपको एक कैमरा दिया है। बाकी साइड साइड का फ्रेम देखो तो आईफोन ट्वेल्व के फ्रेम जैसा ही है। यहाँ पर आपको फ्लैट फ्रेम मिलता है, एल्यूमिनियम बिल्ड, और ये चीज मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर पहले ही बताई थी। साथ यहाँ पर जो एंटीना बैंड कटआउट है वो भी आईफोन ट्वेल्व के जैसे ही है। नीचे की तरफ स्पीकर ग्रिल्स है, साथ ही टाइप सी पोर्ट है, but three point five M M jack का गड्ढा नहीं है। तो ये शक्ति भाई हर कंपनी छीन रही है, तो हम nothing को कुछ नहीं कह सकते। बाकी राइट हैंड पर आपको पावर ऑन ऑफ बटन मिलेगा, लेफ्ट साइड पर आपको वॉल्यूम रोकर्स मिलने वाले हैं। तो इस फोन का एक तरीके से जो बैक लुक है वो पूरा निकल कर आ चुका है। बाकी आप लोग अगर जानना चाहते हैं फोन लॉन्च कब होगा, तो ट्वेल्व जुलाई को फोन लॉन्च होने वाला है। और उसका जो प्राइस है निकल कर आया अभी तक लीक में, वो फाइव हंड्रेड यूरो निकल कर आया। तो इंडियन करेंसी में करीब करीब पचास हजार रुपए, लेकिन कुछ लीक्स ये भी बोल रहे हैं कि पैंतीस हजार तक ये फोन लॉन्च हो सकता है इंडिया के अंदर। और अगर आप सोच रहे हैं कि बैक में प्लास्टिक है ग्लास है, तो ये भी आपका डाउट क्लियर कर देता है आपका भाई कि बैक में ग्लास दिया और फ्रंट में भी ग्लास है, बिकॉज फ्रंट में तो हर कंपनी ग्लास देती है।
अबे साले।
बट यहाँ पर फ्रंट में ये चीज नहीं पता कि कौन सा पैनल मिलेगा, आईपीएस या आपको मिलेगा यहाँ पर एमोलेड पैनल। तो यहाँ पर एमोलेड पैनल मिलने वाला है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा, क्योंकि साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं दिया। तो ये भी चीज भाई आप क्लियरली सोच सकते हैं कि यहाँ पर वहां नहीं है तो फ्रंट में मिलने वाला है। और फ्रंट में ओलेड पैनल होगा हाई रिफ्रेश रेट के साथ। और यहाँ पर कंपनी ने बोला था कि बोनस होगा कि इस फोन में कोई भी चिन नहीं होने वाली। तो ऐसा मुझे लगता है जैसे एप्पल खेलता है ना कि नो चिन नो चिन, लेकिन उसके अंदर चिन होती है क्योंकि साइड के बेजल जितनी ही चिन होती है। तो यहाँ पर nothing के फोन में भी सेम ही चीज देखने के लिए मिलेगी। और इसका जो फ्रंट लुक होगा वो सैमसंग S22 की तरह ही होने वाला है, क्योंकि उसमें भी बेजल्स और चिन काफी कम थे, ना के बराबर ही थे। और यहाँ पर मिड में पंच होल मिलेगा। बाकी देखना होगा कि कैलिब्रेशन डिस्प्ले की किस तरीके से करेगा nothing. और ये पहली बार होने वाला है कि nothing की तरफ से कोई फोन आने वाला है। बट nothing कंपनी के जो ओनर है ना, वो भाई कोई नए खिलाड़ी नहीं है, वो एक्चुअली वन प्लस के फाउंडर थे। और इस पर मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ लास्ट वीडियो में, नहीं चेकआउट की तो आप कर लीजिए, यहाँ पर या यहाँ पर आई बटन आ रहा होगा। तो हर चीज की बात हो गई, बट यहाँ पर ताकत की बात कौन करेगा। तो इस फोन के अंदर स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन की ताकत मिल सकती है, 90% चांसेस है। और ये नया प्रोसेसर होने वाला है। बाकी इस प्रोसेसर को एक तरीके से सेवन सीरीज का तगड़ा वाला प्रोसेसर बताया जा रहा है। बट आजकल हम देख रहे हैं कि क्वालकॉम के प्रोसेसर के साथ एक चीज है कि वो स्टार्टिंग में ऑप्टिमाइज नहीं होते। तो देखना होगा nothing कितनी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज करके लाएगा। बाकी मुझे भाई थोड़ा सा भरोसा है nothing पर। और यहाँ पर मैं जिस चीज के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड हूँ वो है nothing का इकोसिस्टम, क्योंकि जैसे इन्होंने हाइप बनाई थी ना कि एप्पल के इकोसिस्टम जैसे ही हम इकोसिस्टम क्रिएट करने वाले हैं, लाइक सैमसंग इतनी बड़ी कंपनी है, आर एन डी पर तगड़ा पैसा खर्च करने के लिए उनके पास पैसा है, फिर भी वो उतना तगड़ा आज तक इकोसिस्टम नहीं बना पाए जितना कि nothing वादा कर रहा है। और मैं एक्साइटेड इसलिए भी हूँ क्योंकि भाई इनका जो nothing इकोसिस्टम है ना, वो सिर्फ nothing प्रोडक्ट के साथ ही काम नहीं करेगा, वो एप्पल प्रोडक्ट के साथ भी काम करेगा, साथ ही अदर कंपनी के प्रोडक्ट के साथ भी काम करने वाला है। तो मेरी जो एक्साइटमेंट है इसको लेकर इंटू हंड्रेड हो चुकी है। और इतना तगड़ा इकोसिस्टम हैंडल करने के लिए तगड़ी बैटरी भी होनी चाहिए। तो ऐसा बताया जा रहा है इसके अंदर 4500 mAh की बैटरी हो सकती है, बट इस चीज को लेकर मैं कंफर्म नहीं हूं यहाँ पर। लेकिन एक चीज कंफर्म है कि इसके अंदर 45 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग होने वाली है। तो यहाँ पर लुक एप्पल का, लेकिन फास्ट चार्जिंग वाली टेक्नोलॉजी सैमसंग की। <laughs> मस्त चूना लगा रहे हो।
टिक्की ओ चूना लगा दिया।
और एक और मस्त चीज मिलेगी इस फोन के अंदर जो स्मार्टफोन कंपनी अपने फ्लैगशिप और फ्लैगशिप किलर के अंदर देती है, वो है वायरलेस चार्जिंग। और यहाँ पर लाइट वाइट लगा के वायरलेस चार्जिंग मिलेगी आपको। <laughs> खैर यहाँ पर अब जो इसका प्राइस निकल कर आया, जैसे मैंने आपको बताया 500 यूरो इसका प्राइस निकल कर आया, जो कि इंडियन करेंसी में अराउंड फिफ्टी थाउजेंड रुपीज प्राइस है। तो यहाँ पर पचास हज़ार रुपये मेरे को लगता है ये बाहर वाली कंट्री में रखेंगे प्राइस, इंडिया के अंदर वन प्लस की तरह खेलने वाले हैं, कम प्राइस रखेंगे। तो अगर ये पचास हज़ार रुपये में आता है फ़ोन तो क्या आप इसे बाई करना चाहोगे, वो मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। आपका भाई जानने के लिए उत्सुक है। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक किए बगैर मत जाना, और अगर आपको ऐसी वीडियो देखना पसंद है तो चैनल सब्सक्राइब कर देना। सो दैट्स इट गाइस, मिलते हैं जल्दी कूल और एक्साइटिंग वीडियो में। तो जब तक के लिए जो मन में आएगा वो करें। To watch your heart, stay tuned with the HFV unbox guys, bye.